नमस्कार, मैं हूं आपके साथ ज्योति सांगवान और आप देख रहे हैं सीधा सवाल। सीधे सवालों के सीधे जवाब देने के लिए आज हमारे साथ हैं इनसो के राष्ट्रीय अध्यक्ष दिग्विजय चौटाला जी।
नमस्कार।
बहुत स्वागत है आपका। अभी छात्र संघ चुनाव को लेकर आपने लड़ाई छेड़ी है, सरकार के खिलाफ मोर्चा आपने खोला है, कहां तक पहुंची मुहिम?
2013 के पश्चात जब से ये जिम्मेवारी मुझे मिली थी, वैसे तो इनसो लगातार 2003 में जब से इसका गठन हुआ तब से लेकर के अब तक इस पूरी की पूरी मुहिम को लेकर के चल रहा था। और मैं अकेला ये नहीं मानता कि सिर्फ इनसो इस मुहिम को लेकर के चल रहा था, अन्य छात्र संगठन भी निरंतर इस मुद्दे को, क्योंकि हरियाणा में स्टूडेंट डेमोक्रेसी की बहाली की बात थी, इसको उठा रहे थे। 2013 के पश्चात जब मुझे जिम्मेवारी मिली तो जब मैंने इनसो के बुनियादी एजेंडे को समझा तो फिर इसको हमने प्रायोरिटी से उठाया। सड़क से लेकर के संसद तक इस मुद्दे की आवाज़ गूंजी और अंततः जो लास्ट रिजॉल्ट था, हमें अनशन पर बैठना पड़ा और सरकार को हमारी सारी बातें माननी पड़ी। उसमें आठ बातें थी। पहली बात तो ये थी कि लिंगदोह कमेटी के हिसाब से जैसे दिल्ली में और पंजाब विश्वविद्यालय में चुनाव होता है वैसे वो चुनाव करवाएंगे। दूसरी बात ये थी कि कैलेंडर में जगह मिलेगी। तीसरी बात ये थी कि बजट में प्रोविजन होगा, एक ओवरसाइट कमेटी बनेगी और इसी हिसाब से कुछ मुद्दे और थे। वो सभी विषय सरकार ने लिखित तौर पर एड्रेस हमें करते हुए कि इंडियन नेशनल स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन को एड्रेस करते हुए कि आपकी सारी बातें मान ली हैं और हम स्टूडेंट इलेक्शन करवाएंगे। अब जब क्योंकि कैलेंडर आ गया है, कैलेंडर में कोई जगह नहीं है, बजट तय हो गए हैं नए सेशन के लिए, बजट में कोई जगह नहीं है और सरकार ये कह रही है कि अभी रिपोर्ट का हम अध्ययन कर रहे हैं।
जी।
मुझे कहीं ना कहीं, मैं सदैव एक बात कहते आया हूँ और मुझे कहते हुए कोई शौक नहीं है, बट मुझे ये कहना पड़ता है और कड़वा सच यही है कि सत्ता में बैठे लोग और विशेष तौर पर शिक्षा मंत्री जी, इनकी एक आदत रही है पुरानी कि ये अपने किए वादे से सदैव मुकरते आए हैं। और मुझे लगता है ये उस समय जो एक बहुत बड़ा आंदोलन, छात्र आंदोलन हरियाणा में खड़ा हो गया था, आप सबने देखा था और आपके टेलीविजन चैनल्स पर इस बात की चर्चा हुई थी कि what will be next. तो सिर्फ उस मुद्दे को दबाने के लिए इनने हमारे से एक झूठा वादा या जिसको कहें वादा खिलाफी की थी और आज वो साबित हो गई। अब मजबूरी वर्ष हमने सरकार को चेताया है कि अगर आप स्टूडेंट इलेक्शन नहीं करवाएंगे तो फिर हम जुलाई के लास्ट वीक में जब सेशन शुरू होगा।
नहीं दिग्विजय, सरकार ये कहती है कि शिक्षा मंत्री खुद कहते हैं कि नोटिफिकेशन से ऊपर उनकी जुबान है, वो वादा कर चुके हैं अगले सत्र से हो जाने हैं शुरू, तो इतनी जल्दबाजी क्यों है, आप लोग इंतजार नहीं करते?
नहीं मैम, ऐसे ऐसे स्टूडेंट ऐसे स्टूडेंट सिलेक्शन नहीं होते। स्टूडेंट इलेक्शन के लिए एक बजट तय होगा, कैलेंडर में जगह तय होगी। अब जब एग्जाम होंगे तो एग्जाम होंगे, जब स्पोर्ट्स मीट होगी तो स्पोर्ट्स मीट होगी। आप तो स्वयं जो है ना गुरु जम्भेश्वर यूनिवर्सिटी से आपने मुझे बताया आप पढ़े हैं, तो आपने वहाँ के कैलेंडर देखा होगा कि ये एकेडमिक सेशन है, ये छुट्टियाँ हैं, ये एग्जामिनेशन का टाइम है। इसी हिसाब से कैलेंडर में एक जगह होती है और उसके लिए एक बजट तय होता है। जब वो ही तय नहीं हुआ किसी यूनिवर्सिटी, बारह की बारह यूनिवर्सिटी में, तो ये स्पष्ट हो गया कि सरकार की नीयत क्या है।
ठीक है, आपने खुद मुलाकात की थी शिक्षा मंत्री से इस विषय पर?
नहीं, मैंने तो कितनी बार मुलाकात की, मैंने शिक्षा मंत्री जी से की, मैंने चीफ मिनिस्टर साहब से की, मैंने गवर्नर महोदय से करी, और दुष्यंत जी ने जीरो आवर में पार्लियामेंट के पटल पे इस आवाज़ को रखा। पार्लियामेंट से बड़ी तो कोई आवाज़ नहीं है, मगर सरकार ने, अगर सरकार अपने कमिटमेंट से जो है ना पीछे हटेगी तो फिर मजबूरी वर्ष हमें स्टूडेंट्स के बीच में पुनः जाना पड़ेगा। और मैं ये समझता हूँ कि इस बार स्टूडेंट्स फिर बड़ी लड़ाई लड़ने के लिए तैयार हो जाएंगे और जिसका खामियाजा भारतीय जनता पार्टी को, सत्ता में बैठे लोगों को एक लंबे दौर तक भुगतना पड़ेगा।
ये क्या कारण है कि बाकी संगठन इतनी मजबूती से आवाज नहीं उठाती? इनसो को जल्दबाजी है कि चुनाव हो? क्या इनसो को लगता है कि यूथ में मजबूत है तुलनात्मक रूप से?
नहीं, हम इसका कंपैरिजन तो देखिए, अगर आप लोग करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। मैं कहूँ तो फिर वो अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनने वाली बात है। मैं तो अपने संगठन को क्यों खराब बताऊंगा या मैं किसी दूसरे को मेरे से बेहतर क्यों बताऊंगा, मगर ये तुलना आप कीजिए, ये जो बाहर की दुनिया है उसका काम है।
जी।
हम लोग अपना निरंतर काम करते आए। चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी ने जिस डायरेक्शन में हमें स्टूडेंट डेमोक्रेसी की बहाली के लिए और उसकी एम्पावरमेंट के लिए छोड़ा है, छोटे से लेकर के बड़ा इशू हो, चाहे कोई हॉस्टल का इशू हो, चाहे एकेडमिक्स का इशू हो, स्पोर्ट्स का इशू हो, फीस की बढ़ोतरी की बात हो।
जी।
अब जैसे फीस बढ़ी है तो हम सभी यूनिवर्सिटी में जो है ना मेरे संगठन के लोग, सीनियर लोग जा करके ज्ञापन दे रहे हैं और पहले भी हम कामयाब रहे हैं जब सरकार ने फीस बढ़ाई तो उसको वापस करवाने में।
जी।
तो इस हिसाब से जो काम हमें दिया, जो ड्यूटी हमें दी,
जिस वक्त इनेलो सरकार थी, आप लोगों के इस संगठन का गठन भी हो चुका था, आप लोगों ने डूसू में चुनाव लड़े, आप लोग दिल्ली यूनिवर्सिटी में चुनाव लड़ते हैं, लिंगदोह कमेटी की रिपोर्ट उस वक्त नहीं आई थी, तो हरियाणा में ये पहल क्यों नहीं की गई उस वक्त?
हमने पहल करी थी और उसके लिए चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी की सरकार ने कमेटी बनाई थी, मगर क्योंकि ये केस लिंगदोह कमेटी के फैसले को लेकर के माननीय उच्चतम न्यायालय में पेंडिंग था तो हम कोई फैसला नहीं कर सकते थे, तो इसलिए ये उस समय फैसला नहीं हो पाया।
जी।
हरियाणा में स्टूडेंट इलेक्शन इसलिए बंद हुए थे क्योंकि यूनिवर्सिटीज़ का, कॉलेजेस का माहौल बिगड़ने लगा था और लिंगदोह कमेटी जैसी स्ट्रिक्ट कमेटी की और उसके rigid set of rule of जो बुक है उसकी आवश्यकता थी और कहीं ना कहीं 2006 में जब वो आई तो फिर ये मांग जो है ना मजबूती से उठने लगी। कांग्रेस के राज में भी हम निरंतर इस मांग को उठाते रहे, मगर सरकार जब मेरे बड़े भाई हैं दीपेंद्र जी, वो जब भी जाते थे दिल्ली में, चंडीगढ़ में या एनएसयूआई के लिए वोट मांगने राजस्थान में, तो सदैव कहते थे कि हाँ हम, आप हमें जिताएं, हम हरियाणा में इलेक्शन करवाएंगे। दस साल वो रहे और अब चार साल ये समय बीत गया। मैं फिर भी रिग्रेट करता हूँ कि हम अपने ज़माने में वो नहीं कर पाए, मगर हम इस बात के पक्षधर हैं और मैंने आज भी कहा है कि इस लड़ाई को तो हम लड़ेंगे, इस सरकार को तो हम झुकाएंगे। अगर ये फिर भी आ, सरकार
सरकार को कब झुकाएंगे? कैलेंडर में तिथि निर्धारित नहीं की गई है, सरकार बातें ही कर रही है, जैसा कि आपको भी लगता है, तो क्या लगता है 2019 से पहले जो कि चुनाव में जाने का वक्त है, आप लोग सरकार को झुका पाएंगे?
प्रजातंत्र में प्रजातंत्र में प्रजातंत्र में जब सिरों की गिनती ज़्यादा हो तो फिर बड़ी से बड़ी शक्ति भी झुक जाती है और सरकार को अपने किए हुए फैसले वापस लेने पड़ते हैं। तो ये तो एक कैलेंडर है, उसको बदला भी जा सकता है, उसको बदलना रणनीति यही रहेगी कि अगर लास्ट वीक ऑफ जुलाई तक सरकार फैसला नहीं लेती, जब सेशन शुरू होगा, तो मैं सारे कॉलेजेस में हरियाणा के 1200 कुछ कॉलेजेस हैं और तकरीबन 12 सरकारी यूनिवर्सिटी और फिर कुछ गैर सरकारी यूनिवर्सिटी में सभी का दौरा करूंगा और फिर से इस मूवमेंट को खड़ा करेंगे करेंगे।
अभी आगे रणनीति क्या रहेगी आप लोगों जी।
और फिर स्टूडेंट से पूछूंगा।
आपको ये नहीं लगता चौटाला साहब कि माहौल फिर से खराब हो सकता है, हिंसा भड़क सकती है, राजनीति का अड्डा बन सकते हैं कैंपस?
नहीं, ऐसा नहीं है, क्योंकि जब से लिंगदोह कमेटी आई है आपको ये देखना होगा कि उत्तर प्रदेश का जो क्राइम रिकॉर्ड है वो हमारे से बदतर है। राजस्थान के अंदर, उत्तर प्रदेश के अंदर अगर पीसफुली इलेक्शन कंटेस्ट हो सकते हैं तो फिर हरियाणा में क्यों नहीं हो सकते? अगर एमपी के एमएलए के इलेक्शन, जिसमें तो मुझे लगता है कितने बूथ चाहिए और कितनी फोर्स चाहिए, कितना एडुकेट इंतजाम चाहिए, जब वो इलेक्शन कंटेस्ट करवाए जा सकते हैं तो फिर स्टूडेंट इलेक्शन या स्टूडेंट डेमोक्रेसी।
हम्म। लिंगदोह कमेटी तो ये भी कहती है कि राजनीति सीधे तौर पर प्रभावित प्रभावित नहीं करेगी, लेकिन जब आप लोग हड़ताल करते हैं, दुष्यंत चौटाला पहुंचते हैं, उसमें अभय चौटाला जाते हैं, अशोक अरोड़ा जाते हैं, आपको लगता है कि राजनीतिक प्रभावित नहीं करेंगे चुनाव को?
मेरा एक मेरा एक ही सवाल है, मेरा एक ही सवाल है, नहीं नहीं, वो वहां जाकर के कोई राजनीति की बात नहीं करते, वो स्टूडेंट्स की बात करते हैं। और एक जिम्मेवार राजनीतिक का ये ये उसका अधिकार है कि वो कहीं किसी प्लेटफॉर्म पर भी जाकर के, ये यूनिवर्सिटियां कोई बीजेपी की नहीं है या आरएसएस के पैसे से नहीं बनी हुई, ये मेरे और आपके और हरियाणा के लाखों करोड़ों लोगों के जेब से निकला हुआ टैक्स है, उससे बना हुआ इंफ्रास्ट्रक्चर है।
हम्म। जी।
और अगर उसके अंदर जाकर हम अपनी बात हरियाणा का जनमानस नहीं उठा पाएगा, अगर कुछ गलत हो रहा है उसको ठीक नहीं करवा पाएगा, तो फिर कैसे काम चलेगा?
पार्टी के नेता भी जाएंगे जो सक्रिय पॉलिटिशियंस हैं वो भी जाएंगे।
बिल्कुल पार्टी के नेता क्या, कोई भी जाए, हरियाणा का कोई नागरिक जाए। मैं आपसे, मेरा एक ही प्रश्न है कि 18 साल का जब नौजवान अपना वोट बनवाता है तो फिर वो उसके पास पॉलिटिकल पार्टीज पहुंच जाती हैं कि आप हमें वोट दें, और वो जब कॉलेज में दाखिला लेता है और वो कहता है कि हाँ मुझे जो है ना वाइस चांसलर के साथ सामने जो है ना एग्जीक्यूटिव कमेटी में अपनी आवाज़ उठानी है, तो उसे अधिकार नहीं है।
जी।
मुझे हॉस्टल्स के बारे में कंप्लेन करनी है तो उसे अधिकार नहीं है।
जी।
मुझे मेरे एकेडमिक सेशन के बारे में, मुझे मेरे करिकुलम के बारे में जो है ना विचार साझे करने हैं, वो उसे अधिकार नहीं है। मुझे मेरे इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में विचार साझे करने हैं, आज यूनिवर्सिटी में पूरा स्टाफ नहीं है, मुझे उसके बारे में अपनी आवाज़ उठानी है, तो वो उसे अधिकार नहीं है। तो फिर ये एनार्किज्म नहीं हुआ?
सरकार का पक्ष क्या लगता है कि सरकार ने चुनावी वादा कर दिया, घोषणा पत्र में भी जिक्र किया गया कि चुनाव करवाएंगे, अब सरकार इस बात से कहीं ना कहीं देरी इसमें कर रही है, लगातार वादे कर दिए जाते हैं,
सरकार ने, हमें जो सुनने में आया कि सरकार ने एक सर्वे करवाया था और सरकार के उस सर्वे में ये पता चला कि जो सरकार का संगठन है एबीवीपी या भारतीय जनता पार्टी का जो अलाइड संगठन है, वो कहते तो नहीं हमारा है, बट वो बट वो है आरएसएस से तो जुड़ा है ना, तो आरएसएस की बीजेपी है, सो ये ultimately they are all one. तो उसमें उनको कुछ खासा हासिल नहीं हुआ। तो फिर वो ये कहीं ना कहीं देखते हैं भाई ये सेमीफाइनल मैच हार गए तो फाइनल कैसे जीतेंगे, मगर क्या इसकी एवज में स्टूडेंट इलेक्शन ना हो, ये हमारा बड़ा प्रश्न है। और सरकार को मजबूरी वर्ष स्टूडेंट्स की बात को मानना ही पड़ेगा, आपको दूसरा चारा।
आप लोगों ने ये कहा कि उम्मीदवार हम नहीं उतारेंगे एक साल के लिए, पहले चुनाव जो होंगे, अभी क्या उसी स्टैंड पर कायम हैं आप लोग?
मैंने ये कहा था कि चौधरी देवीलाल जी की मैं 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 अपनी बात से आप 20 फरवरी के बाद मैं किसी कॉलेज में भी नहीं गया, यूनिवर्सिटी तो दूर की बात।
हम्म।
और जहाँ तक बात आपने मेरे उम्मीदवारों की की या मेरी संगठन की की, मैंने पहले भी कहा था, मैं आज भी कह रहा हूँ, आपके टीवी चैनल पे इसको रिकॉर्ड कीजिएगा, मगर अगर लास्ट वीक ऑफ जुलाई तक सरकार नहीं अनाउंस करेगी तो क्या आप जायज नहीं समझते? मैं आप ही से पूछ लेता हूं, क्या आप जायज नहीं समझते कि सरकार अगर वादा खिलाफी करे तो फिर क्या हम स्टूडेंट्स के बाद दोबारा जाएं या ना जाएं? मुझे लगता है कि ये सही समय होगा कि हम स्टूडेंट्स के पास दोबारा जाएं। मैंने चौधरी देवीलाल जी की उस बात को याद किया था, क्योंकि सब मेरे पे लांछन लगा रहे थे, कांग्रेस के लोग, बीजेपी के लोग, सरकार में बैठे लोग, कि ये दिग्विजय जो है ये राजनीति कर रहे हैं। हाँ। मेरे पर आप हैरानी मानेंगे कि बीजेपी के एबीवीपी संगठन के कुछ लोगों ने कंप्लेन दायर करी वीसी को जब मैं धरने पे बैठा था, और वाइस चांसलर जो हैं वो कंप्लेन करते हैं एसपी मैडम को, वहां जो पुलिस की मुखिया हैं, कि दिग्विजय का यहां बैठना लड़कियों के लिए असुरक्षित है।
हम्म।
तो मेरे पर जितने आरोप लगाए गए और जितनी गंदगी डाली गई, मैंने उस इतिहास में से उस पन्ने को उठाया जब चौधरी देवीलाल जी पर यह आरोप लगाया जा रहा था कि हरियाणा इसलिए बनवाना चाहते हैं कि हरियाणा का मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं।
हम्म। जी।
तो मैंने ये कहा कि अगर आपको ये डर है कि ये सारा कुछ इंसो के पक्ष में चला जाएगा, तो मैं ये वादा करता हूं कि ना तो एक साल मैं किसी यूनिवर्सिटी में जाऊंगा और ना ही एक साल तक मेरा मेरा संगठन जो है ना चुनाव लड़े।
तो अभी जुलाई तक अगर सरकार नहीं मानती है तो आप लोग अपने उम्मीदवार उतारेंगे, ये क्लियर है?
नहीं, फिर उम्मीदवार क्या, फिर तो चुनाव करवाने सबसे पहली बात है ना। अगर सरकार अपनी बात पे नहीं रहती फिर सरकार को झुकाना पड़ेगा, सरकार के सामने खड़ा होना पड़ेगा, डेमोन्स्ट्रेशन करने पड़ेंगे, स्टूडेंट्स के बीच में जाकर के राय लेनी पड़ेगी।
सरकार को झुकाएंगे।
और फिर मुझे नहीं पता कि ये, क्योंकि ये दिग्विजय का फैसला नहीं है, अनशन पे बैठना भी अकेला दिग्विजय का फैसला नहीं था, ये मांग थी स्टूडेंट्स की कि आप ऐसा करें, हम आपके साथ हैं।
जी।
और वैसा हुआ, हजारों लोग वहां पर, हर रोज की हाजिरी 10 से पंद्रह हजार लोगों की थी, स्टूडेंट्स की, रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स की, क्योंकि अनरजिस्टर्ड को तो अंदर नहीं आने दे रहे थे।
हम्म।
तो इतने रजिस्टर्ड स्टूडेंट जब अंदर आ रहे थे तो सरकार को ये लगने लगा कि ये तो कहीं और चला जाएगा।
ठीक है, छात्र संघ चुनाव की मांग आप लोगों की ओर से की गई, उसके अलावा इनसो के पास कोई उपलब्धि है कि छात्रों के हक के लिए आवाज उठाई गई किसी मुद्दे को लेकर?
इंसो के पास इंसो के पास बहुत सारी, जब दिल्ली विश्वविद्यालय के अंदर फाइव ईयर प्रोग्राम के एफ why U P को लेकर के बड़े डेमोन्स्ट्रेशन चल रहे थे, तो इंसो सबसे पहले उसके लिए आवाज़ उठाई और वहाँ पर सरकार को हमने झुकाने का काम किया। रिसेंट मैं आपको बता दूं, जब दिल्ली में बस पास की बात आई तो हमारे लोगों ने जो है ना बहुत लंबे समय तक स्ट्राइक करी और उसका हमें जो है ना वो मिला, स्टूडेंट्स को अधिकार मिला। इससे पहले हरियाणा के अंदर हर मुद्दे पर जब कोई फीस बढ़ी, जब कोई सरकार ने फरमान सुनाया स्टूडेंट्स के खिलाफ, मैं अगर गिनवाने लग जाऊं तो बहुत लंबी लिस्ट है, हर मुद्दे पर मैं समझता हूं, और वो आपके मेरे को वो कहते हैं ना, प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं। जब भी कोई विषय स्टूडेंट्स के खिलाफ सरकार ने कोई फैसला लिया तो उस पर हमने अपनी आवाज़ बन करके।
ठीक है चौटाला साहब, ये तो बात थी इनसो की, लेकिन इनेलो के लिए बातें ये उठती हैं जो कि बीजेपी कहती है, कांग्रेस कहती है कि वर्चस्व की लड़ाई लड़ रही है, जो कैडर वोट बैंक है वो भी पार्टी से खिसक रहा है।
नहीं, मैं गणित, मैं और आप, हम एक पीढ़ी के लोग हैं। हम भावनाओं से कम आंकड़ों पर विश्वास ज़्यादा करते हैं, फैक्ट्स पर ज़्यादा विश्वास करते हैं। हम प्रैक्टिकल लोग हैं और प्रैक्टिकल लोग आंकड़ों को देखते हैं। और आप आंकड़ों को देखिए, हम आ, कैसे, मैं इनकी बात मान लूं कि हम सिर्फ और सिर्फ अपने वर्चस्व की लड़ाई लड़ रहे हैं। हमारा वोट बैंक तो कभी 26 परसेंट से कम हुआ ही नहीं, तो मैं कैसे मान लूं? हाँ, निश्चित तौर पर पिछली बार एक मोदी जी के पक्ष में देश में माहौल था और कांग्रेस से लोग इतने नाखुश हो गए थे कि देश में एक बदलाव चाहते थे और बदलाव के तौर पर एक चेहरे को देश ने आगे किया, उस चेहरे पर विश्वास किया। जैसा हमारे साथ स्टूडेंट इलेक्शन में हुआ वैसा इस देश के साथ इन चार सालों में हुआ।
तो बातें ये भी हैं कि कार्यकर्ता चूंकि पार्टी से खिसक रहे थे तो पार्टी को अलायंस करने की जरूरत पड़ी, गठबंधन के जाने की जरूरत पड़ी।
नहीं, ऐसा ऐसा कोई ऐसा कोई ऐसा दो जो दो समान विचारधारा के लोग हैं, अगर वो एक प्लेटफॉर्म पर आ जाए, उसे
नहीं, विचारधारा कहाँ समान है? विचारधारा समान नजर नहीं आती।
बिल्कुल समान।
ये ये चुनावी, इसे चुनावी अलायंस भी नाम दिया गया, इसे वर्चस्व की, दोनों ही पार्टियों की वर्चस्व की लड़ाई है।
किसान और कमेरे की विचारधारा सदैव विरोधी तो विरोधी विरोधियों का काम है विरोध करना। अगर वो हमारे पक्ष में ही कहने लग जाएंगे तो फिर आप उनको टीवी चैनल पे क्यों दिखाओगे? तो उनका काम है विरोध करना। अगर हमारी दुकान में कुछ है दमखम, तभी तो वो इसका विरोध कर रहे हैं।
तो विपक्ष आलोचना ही करता है, लेकिन गठबंधन जो किया गया है वो दोनों ही पार्टियों के लिए अच्छा रखेगा, ये इनेलो को लगता है। और इनेलो को लेकर, साथ ही कार्यकारिणी को लेकर और 2019 के चुनाव को लेकर सवाल कई हैं, जवाब लेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद फिर से आपका स्वागत है। सीधा सवाल आप देख रहे हैं, दिग्विजय चौटाला जी हमारे साथ हैं। चौटाला साहब, गठबंधन को लेकर सवाल ये भी उठता है कि जिस पार्टी के तीन सांसद हैं और दूसरी पार्टी वो है जिसका कोई सांसद नहीं, लेकिन गठबंधन बात ये करता है कि मायावती पीएम होंगी, क्या ये संभव है डेमोक्रेसी में किसी भी लिहाज
भारतीय जनता पार्टी की नब्बे के दशक की शुरुआत में दो सीटें थी और फिर अटल जी इस देश के प्रधानमंत्री बन गए पाँच साल में, तो फिर ऐसा क्यों संभव नहीं? मायावती जी क्यों नहीं बन सकती?
से? स्वीकार्य है मायावती कि तीसरा मोर्चा बनेगा, पूरा उन्हीं के साथ आ जाएगा।
गरीब, किसान, मजदूर, कमेरा, दलित, पिछड़ा, छोटा व्यापारी, छोटा दुकानदार आज अपने आप को जब ठगा हुआ महसूस कर रहा है तो फिर उसे उम्मीद की किरण अगर कोई नज़र आता है तो वो थर्ड फ्रंट।
उपचुनाव जहां जहां हुए वहां कांग्रेस के साथ एसपी और बीएसपी दोनों आ गए हैं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी को वो कहते हैं कि बड़े दुश्मन को हराने के लिए कई बार एक कदम पीछे भी खींचना पड़ता है। तो कहीं कांग्रेस ऐसा तो नहीं कि आप ये कह रहे हैं कि कांग्रेस के साथ आ गए, कहीं ऐसा तो नहीं कि कांग्रेस उनके साथ आई।
नहीं, राहुल गांधी ये क्लियर कर चुके हैं कि 2019 में पीएम बनने को वो तैयार हैं। यूपी में बीएसपी जाती है कांग्रेस के साथ, फिर उम्मीदें कैसे की जाए?
Rahul Gandhi is a non serious politician. जिस टीम का कप्तान राहुल गांधी हो वो टीम कभी फाइनल में नहीं पहुंच सकती, और उसका हमने आईना पीछे देख भी लिया। और अगर अभी भी मेरी बात पे विश्वास नहीं है कांग्रेस जनों को, तो मैं कहता हूं कि थोड़ा इंतज़ार और कीजिए, हालात और बद से बदतर होंगे।
हरियाणा की जनता कैसे समझे, क्या इनेलो कांग्रेस के साथ जा सकती है अगर बीएसपी कांग्रेस के साथ जाती है?
मैं चौधरी देवीलाल जी की चौथी पीढ़ी हूँ। मैं इस बात को यहीं समाप्त कर दूं कि मेरी अगली चालीस पीढ़ियां भी कांग्रेस के साथ नहीं जाएंगी।
हम्म।
इनेलो तो जाएगी नहीं, चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी का परिवार जाएगा नहीं, और फिर भी कोई जाने का जो है ना, कोई कहता है कि हम जाएंगे तो वो हमारा नहीं।
बीजेपी जिस तरह से कहती है, कांग्रेस कहती है कि चुनाव तक गठबंधन नहीं जाएगा, इससे पहले भी गठबंधन बनाया गया, लेकिन जिस तरह से इलेक्शन के परिणाम आए उसी वक्त खत्म कर दिया गया इनेलो की ओर से।
तब हमारे पक्ष में माहौल नहीं था। हरियाणा में लोग, आप मीडिया जगत के लोग अगर आप इंटरव्यू उठा करके देखेंगे उन चैनल्स का, तो लोग ये कहते थे कि जिनके घर में देश के प्रधानमंत्री का ताज था, आज उनके घर में पक्षी भी नहीं बोल रहे। ऐसे चैनल मैंने मैंने इंटरव्यू जब मैं YouTube पे देखता हूँ। और राजनीतिक गणित देखिए और विचार, समान विचारधारा का मेल देखिए कि उन्नीस सौ छियानवे में जब हम एक हुए और अटल जी की उस लहर में जो है ना हालात विपरीत हो गए और हम ज़्यादा सीटें जीत करके आए।
अब एक बार फिर से ऐसा नहीं हो सकता कि पोस्ट पोल अलायंस हो जाए बीजेपी और इनेलो में।
पोस्ट पोल अलायंस हमारा फेडरल फ्रंट के साथ होगा, थर्ड फ्रंट के साथ होगा, जिसमें सभी रीजनल पार्टीज जीत करके आएंगी।
कार्यकारिणी को रद्द कर दिया गया है और बातें ये हैं कि अभय चौटाला साहब पूरी ही पार्टी को, पूरे ही संगठन को कैप्चर करने की कोशिशें हुई हैं। कोई मतभेद है परिवार, मतभेद है परिवार के बीच में कि पिछली जो कार्यकारिणी रही वो दुष्यंत के साथ ज्यादा चलती थी, उनके कार्यक्रमों को सफल किया जाए, कामयाब बनाया जाए, उसके लिए कोशिशें की जाती।
वो कैप्चर क्यों करेंगे? ये तो आपका आगे भी ऐसा होगा, आगे और भी अच्छी तरह होगा।
जी हाँ, दुष्यंत के कार्यक्रमों के लिए होगा।
दुष्यंत जी के लिए होगा, अभय जी के लिए होगा, पार्टी के लिए होगा, आईएनएलडी के लिए होगा।
जी हम्म
ये व्यक्ति विशेष की पार्टी नहीं है, ये सभी की पार्टी है, ये एक आदमी की पार्टी नहीं है और एक आदमी के कहने से निर्णय नहीं होते।
हम्म
यहाँ फैसला चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी का होता है और जो फैसला कर लेते हैं वो सर्वमान्य होता है।
अभय चौटाला साहब के कहने से नहीं होता, एक आदमी कोई भी कर
मैंने कह दिया कि जब चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी का नाम ले दिया तो हाथी के पैर में सबके सबका जो है ना साझा, फिर तो फैसला हमने उन पर ही छोड़ रखा।
ठीक है, एक के कहने से नहीं होता, लेकिन चंडीगढ़ में जब गठबंधन की घोषणा की गई थी उस वक्त ना आप उपस्थित थे, ना आप दुष्यंत चौटाला उपस्थित थे, और ये कहा गया कि अभय चौटाला का ही गठबंधन है।
दुष्यंत जी विदेश में थे और
इसमें अजय चौटाला का जो परिवार है जिसमें दुष्यंत आते हैं, आप आते हैं, ना उनसे कोई राय ली गई है और ना ही उनका समर्थन है। इसमें कितनी सच्चाई?
ना तो ये अभय चौटाला का गठबंधन है, ना ये अजय जी का गठबंधन है, ये गठबंधन चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी का और बहन मायावती जी का है।
लेकिन आप लोग उपस्थित नहीं रहे, इसको लेकर सवाल किए गए।
उससे कुछ नहीं होता, वो पार्टी की सीनियर लीडरशिप जब वहाँ पर मौजूद है और दुष्यंत जी का ज़रूर आप लोग प्रश्न पूछ सकते हैं और वो विदेश में थे।
बातें लगातार ये निकलकर सामने आती हैं कि अगला सीएम दुष्यंत चौटाला, अगला जननायक दुष्यंत चौटाला, ये ये बातें निकलकर सामने आ रही थी।
अगला सीएम, अगला
इनको कंट्रोल में रखा जाए, इसके लिए कार्यकारिणी को रद्द कर दिया गया।
अगला सीएम चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी होंगे। इस बात का फैसला आईएनएलडी की एग्जीक्यूटिव बैठक में हो चुका है।
यही सवाल अभय चौटाला साहब से किया गया कि कौन वो लोग हैं, आपकी ही पार्टी के लोग हैं या फिर नहीं, कि अगला सीएम दुष्यंत होगा। इनसो के लोग भी, इनसो के कार्यकर्ता भी बहुत सारे कहते हैं। अगर आपका ये स्टैंड नहीं है तो उन कार्यकर्ताओं पर, उन छात्रों पर कोई एक्शन अब तक लिया गया नहीं है, इनसो के कार्यकर्ता नहीं है।
क्या बोला उन्होंने, क्या कहा उन्होंने?
अगला सीएम दुष्यंत चौटाला होगा, अगले जननायक दुष्यंत चौटाला है। जब ये क्लियर नहीं किया गया ओपी चौटाला की ओर से, तो कैसे ये बातें कह दी जाती?
ठीक बात कह दी उन्होंने।
जी, अगला अगला सीएम दुष्यंत चौटाला।
फिर मुझे कहने की क्या है? मैंने कब कहा अगला सीएम दुष्यंत चौटाला? मैं तो कह रहा हूं कि अगला सीएम चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी। ये तो दुष्यंत जी ने भी कह दिया।
इनसो के जो इनसो के जो छात्र हैं, इनसो के जो सदस्य हैं, अगर वो बातें ये करते हैं, क्या ये अनुशासनहीनता नहीं है? एक राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर कैसे देखते हैं?
मैंने किसी इंसो के कार्यकर्ता के मुंह से आज तक ऐसा नहीं सुना। अगर आपने सुना हो तो आप उन लोगों की डिटेल मेरे तक भेजिएगा, मैं उन पर कार्रवाई।
सोशल मीडिया पर बहुत सारे लोग हैं, पेज बनाए गए हैं, Facebook की बात कर ली जाए।
सोशल मीडिया पर सोशल मीडिया पर आजकल जो है बैड एलिमेंट्स जो हैं या फिर जो आपके खिलाफ जो लोग हैं वो इस तरह की प्रोफाइल्स बना करके जिनका कोई वाली वारिस नहीं हो, वो इस तरह के कमेंट्स।
जी ठीक है। दिग्विजय चौटाला का पक्ष ये है कि जो लोग बैड एलिमेंट हैं और जो पार्टी के साथ नहीं है वो इस तरह की बातें करते हैं।
कि पार्टी का स्टैंड चौधरी ओम प्रकाश चौटाला को चीफ मिनिस्टर बनाने का है, उन्हीं को हम हरियाणा के इस बिखरते टूटते हरियाणा जातिवाद के जातिवाद के जातिवाद के जंजाल में फंसे इस टूटते हरियाणा को बचा सकता है कोई शख्स, डेफिसिट से उठाकर प्रॉफिट में ला सकता है कोई शख्स, किसानों के कर्जे कोई माफ़ कर सकता है, तो वो चौधरी ओम प्रकाश चौटाला।
क्या लगता है कि कानून इजाजत देगा? हम्म। हुड्डा साहब की ओर से भी किया गया, अभी भी वादा किया गया है।
हुड्डा साहब ने जो बोया है वही काटेंगे।
आपने कहा कि ओपी चौटाला साहब सीएम होंगे, 2014 में भी उनकी ओर से कहा गया था कि तिहाड़ से सीएम पद की शपथ वो लेंगे। अब फिर से उसी तरह की बातें आप लोग कर रहे हैं।
मैंने ये कहा कि वो चीफ मिनिस्टर होंगे और कोई कानूनी बंदिश नहीं होगी। मैं भी एक लॉ का स्टूडेंट हूँ और वकालत की पढ़ाई मैंने करी है और जितना मुझे ज्ञात है वो बाहर होंगे और वही चीफ मिनिस्टर होंगे।
हम्म, ये लगता है कि कानून इसकी इजाजत देगा आप लोगों को, वो बाहर आएंगे।
कानून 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 इजाज़त देगा, मुझे पूरी उम्मीद है।
जी
और कानून इजाज़त की बात नहीं है, मेरिट्स पर वो बाहर होंगे और वो हरियाणा के मुख्यमंत्री
ठीक है। एक मौका वो था जब दुष्यंत चौटाला नहीं थे, गठबंधन की घोषणा की गई थी। अभी की मौका है जब जेल भरो आंदोलन शुरू किया गया है। अभय चौटाला साहब पूरे एक्टिव हैं, जननायक उनको कहा जा रहा है। एक बार फिर से अभी दुष्यंत नजर नहीं आते, फिर क्यों ना सवाल किए जाएं कि चाचा भतीजे में सब कुछ ठीक नहीं है, कहीं गड़बड़ है।
दुष्यंत दुष्यंत जी के एग्जाम दुष्यंत दुष्यंत जी का एग्ज़ाम वो अपने लॉ के एग्ज़ाम दे रहे हैं और दुष्यंत जी सदैव जो है एक वो रिसर्च के स्टूडेंट रहे हैं और वो अपने एग्जामिनेशन के टाइम पर प्रायोरिटी उसे मानते हैं कि उन्हें एग्ज़ाम देने चाहिए और जब कोई और विषय होगा, एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएंगे तो वो पब्लिक में होंगे, लोगों के बीच में।
जी। हम्म। कार्यकारिणी के गठन को लेकर कब तक फैसला लिया जाएगा?
कार्यकारिणी के गठन का फैसला चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी करेंगे और सब कुछ उनके नॉलेज में है, वो उसका अध्ययन कर रहे हैं और ठीक लोगों को जगह जल्द मिल जाएगी।
ठीक है। चौटाला साहब, आप लोगों पर आरोप ये लगते हैं कि पूरे परिवार की ही पार्टी है, उसके अलावा कोई कार्यकर्ता बड़ा नेता बन जाए ये संभव नहीं। अशोक अरोड़ा के नाम को छोड़ दिया जाए तो बहुत बड़ा पद किसी के पास नहीं है। विधायक दल के नेता अभय चौटाला जी, संसदीय जो दल है उसके नेता दुष्यंत चौटाला जी, स्टूडेंट विंग आप लोगों ने बनाई उसके राष्ट्रीय अध्यक्ष आप हैं, तो आम पब्लिक उम्मीदें क्या करे कि आपकी पार्टी में अगर आए तो लंबा सफर हो सकता है राजनीतिक, एक परिवार की पार्टी है ही लोग।
एक गरीब घर के बेटे को राज्यसभा तक पहुंचाना,
जी।
बैकवर्ड कास्ट के लोगों को पार्लियामेंट के दरवाजे तक पहुंचाना,
हम्म।
ये अगर हो सकता है तो इंडियन नेशनल लोकदल में ही हो सकता है।
हम्म।
और प्रत्यक्ष को मैंने जैसे पहले कहा, प्रमाण की जरूरत नहीं होती। आप इतिहास उठा करके देखो, इतिहास इस बात का गवाह है जो आज राजकुमार सैनी जैसे लोग, जिनको असली मायने में मैं देशद्रोही कहता हूँ, वो ये कहते हैं कि इनने बनाया कौन था। तो एक वो कहते हैं ना कि एक पंजाबी में कहावत है कि चिड़िया नाल मैं बाज लड़ावा, तो एक विशाल रूपी जिंदल परिवार और उसके सामने कैलाशवर सैनी को ला करके खड़ा कर देना, जो एक प्रोफेसर थी, गरीब घर से थी, और सीधी टक्कर करवाना और उन्हें पार्लियामेंट तक पहुंचाना जिंदल परिवार को हराकर, ये किसमें हो सकता है?
जी।
इंडियन नेशनल लोकदल में।
नहीं, बहुत सारे एग्जाम्पल आप नहीं दे पाएंगे कि पद में पद कितने दिए गए हैं, संगठन में जिम्मेदारी कितने लोगों के पास है।
मैं इतने एग्जाम्पल दे दूं, मैं इतने एग्जाम्पल आपको दे सकता हूं कि आपके इस कैमरे की जो रील है वो खत्म हो जाएगी।
अभय चौटाला की ओर से कहा गया कि कार्यकर्ताओं को नौकरियां देंगे, रोजगार दिया जाएगा। आपको लगता है कि जब करप्शन को लेकर सत्ता परिवर्तन हो जाता है, लोगों में विश्वास, लोगों में विश्वास पैदा हो पाएगा आज के इस राजनीतिक दौर में?
किसी और कंटेक्स्ट में उनने इनने उनने किसी और कंटेक्स्ट में वो बात उन्होंने अभय सिंह जी ने अभय सिंह जी ने वो किसी और कंटेक्स्ट में बात कही होगी। किसी व्यक्ति को चाहने से कभी कोई नौकरी नहीं दे सकता। नौकरी प्रायोरिटी पे होती है, मेरिट लिस्ट पे होती है, और नौकरी तो मेरिट लिस्ट पे मिलेगी। पहले भी हमने दी और आगे भी हम देंगे, मगर ये है मगर ये है मगर ये है मगर ये है कि हम औरों से ज़्यादा देते हैं।
नहीं, तो कहा गया कि कार्यकर्ताओं को नौकरी दी जाएगी। जी। हम्म। ये कैसे संभव है?
अगर इस
अगर मेरिट के आधार पर नौकरियां दी जाएंगी तो औरों से ज्यादा कैसे दी जाएंगी?
औरों से ज़्यादा इसलिए देंगे क्योंकि अभी भी साठ फीसदी पद आपके हरियाणा के अंदर खाली पड़े हैं, तो हम जब भी सत्ता में आए हमने उनको भरने का काम किया है।
क्या इसको तो कार्यकर्ताओं को ज्यादा कैसे मिलेंगे?
कार्यकर्ताओं को क्या, फिर तो सभी को ज़्यादा मिल जाएगी, तो उसमें कार्यकर्ताओं को भी मिल जाएगी, सभी को मिलेगी, मगर मिलेगी मेरिट लिस्ट पे।
जो अभय चौटाला की ओर से कहा गया चौटाला साहब कि कार्यकर्ताओं को रोजगार दिया जाएगा, उसमें मेरिट, मेरिट को अगर दरकिनार कर दिया जी,
आप उसको आप उसको बयान को समझ नहीं पाए। उस बयान में उन्होंने ये कहा कि आप चिंता मत कीजिए, हम आपका बहुत ध्यान रखेंगे।
हम्म,
और ध्यान रखेंगे क्यों नहीं, हमारी सरकार बनी, हमारा कार्यकर्ता का हम बिल्कुल हम अपने कार्यकर्ताओं का ध्यान रखेंगे, बट नौकरी की जब बात आएगी तो नौकरी तो मेरिट लिस्ट में मिलती।
कार्यकर्ताओं का ही रखेंगे आप लोग। मेरिट लिस्ट के आधार पर मिलेगी। आप लोग जब भी बोलते हैं ज्यादा कांग्रेस के खिलाफ बोलते हैं, क्या लड़ाई कांग्रेस से है या फिर सत्ता में बीजेपी है?
विचारधारा, विचार वैचारिक तौर पर कांग्रेस से निश्चित तौर पर लड़ाई है। हुड्डा ने जो हरियाणा की जनता के साथ किया है, हरियाणा की जनता का डीएनए बदलने का प्रयास अगर किसी ने किया तो उसका जिम्मेवार भूपेंद्र हुड्डा है। मैं उनको सम्मान नहीं देता और मैं इसलिए उनको सम्मान नहीं देता क्योंकि किसान की जमीन छीनकर उसको अगर परचून की दुकान पर बिठाने का जुर्म किसी ने किया है तो उस व्यक्ति का नाम भूपेंद्र हुड्डा है।
तो अभी आपको लगता है कि हुड्डा हुड्डा साहब से बेटर जी।
पूंजीपतिवाद, रिलायंस जैसी कंपनियों को हरियाणा की लाखों एकड़ जमीन मुफ्त में देने का अगर आरोप किसी पर है तो वो उस शख्स का नाम भूपेंद्र हुड्डा है। और सोनिया के दामाद को हरियाणा की जो एक आर्थिक शक्ति थी हरियाणा, उसको दोनों हाथों से लूटने और ठगने का अगर किसी पर आरोप है तो शख्सियत का नाम भूपेंद्र हुड्डा है। हरियाणा के लोग कैसे भूल सकते हैं कि एक 80 साल के व्यक्ति को, एक 80 साल के व्यक्ति को एक राजनीति नहीं, मैं उसी पे आ रहा हूं, क्या एक 80 साल के 82 साल के व्यक्ति को एक साजिश के तहत कि तू सिर्फ सत्ता में आ जाए, उसे 10 साल की सजा सुनवा देना।
क्या ये क्या ये राजनीतिक बदले की भावना ना मानी जाए? जी।
तो मैंने जो कहा कि जो बीज बोए हैं भूपेंद्र हुड्डा ने,
आपको लगता है कि अदालतें सरकार के अंडर काम करती हैं?
मैं आपसे पूछता हूं, रणदीप सुरजेवाला ने अदालत की फैसले से पहले कमेंट कैसे कर दिया था?
अदालत फैसला देती है।
आप मुझे इस बात का जवाब दे दीजिए, मैं आपकी सारी बात का जवाब दे दूंगा।
अभी आप लोग कहते हैं कि हुड्डा साहब तिहाड़ जेल जाएंगे, वो जेल में जाएंगे।
मैंने आपसे एक बात कहा, नहीं मैं नहीं किसी को तिहाड़ जेल भेज करके खुश, तिहाड़ जेल जाना कोई सौखा काम नहीं है। और जो जो वहां नहीं, मैं
नहीं, बहुत सारे नेता ऐसे बोल देते हैं कि हुड्डा साहब जेल की सलाखों के पीछे होंगे, अदालतों ने फैसला नहीं सुनाया।
मैं क्यों, मैं मेरे मैंने मेरे फादर को और मेरे दादा को जेल जाते देखा है, मेरी बूढ़ी दादी को परेशान होते देखा है, मेरी मदर का हाल देखा है। मैं क्यों चाहूंगा कोई जेल जाए, कोई जेल ना जाए, मगर जिसने जो किया उसकी सजा उसे लोग देंगे, ये मैं बड़े विश्वास से कह सकता हूं। मैं उनमें नहीं हूं और मैं आज इस बात को बड़ी मजबूती से, मैं किसी को जेल भेज के खुश नहीं। जेल जाना और कांग्रेसियों जैसी जो है ना, जिन्हें हम कहते हैं कि जो कॉस्मोपॉलिटन लोगों के लिए जेल जाना, जो एसी के कमरों में बैठ के राजनीति करें, ड्राइंग रूम में चाय पी के राजनीति करें, उनके लिए आसान होता
अच्छा, जो चार्जशीट दी जाती है, ठीक है, जो इनेलो की ओर से राज्यपाल को चार्जशीट दी गई, फिर उसके क्या मायने हैं? आप लोग चाहते भी नहीं कि वो जेल जाएं, फिर कानून कानून सजा क्या देगा?
है। निश्चित तौर पर ये मेरा नहीं, मैंने आपसे एक बात कही कि मैं किसी को जेल भेज करके खुश नहीं, मैं जो जिसने जो बीज बोए हैं वही वही काटेगा।
आपको लगता है तुलनात्मक रूप से खट्टर सरकार बेहतर कर रही है फिर हुड्डा सरकार से? क्योंकि सीएम के खिलाफ आप लोग इतना नहीं बोलते जितना पूर्व सीएम के खिलाफ बोलते हैं।
इस सरकार में तो एसपी और डीसी का राज है, अगर कोई मालिक है तो एसपी और डीसी है, बाकी तो किसी की चलती ही नहीं,
हम्म जी, ब्यूरोक्रेसी हावी।
अधिकारियों की चलती है। ब्यूरोक्रेसी हावी है, ब्यूरोक्रेसी जिस तंत्र में हावी हो जाएगी तो प्रजातंत्र नहीं रहेगा, फिर तो हम एमपी एमएलए की जरूरत ही नहीं।
फिर इलेक्शन करवाने की क्या ज़रूरत है? फिर तो एसपी डीसी को बिठा दो, यही मालिक है।
हम्म, तो सरकार काम नहीं कर पा रही है, जो उनकी ब्यूरोक्रेसी हाई है।
नहीं कर नहीं कर पा रही और इनसिक्योरिटी ज़्यादा है। खट्टर साहब को ये लगता है कि तेरी कुर्सी के दो तीन पाए निकल चुके हैं और इसको सरवाइव कर जा, पाँच साल चला जा। तो खट्टर साहब उसको बचाने में लगे हैं, अनिल विज खींचने में लगे हैं, रामविलास शर्मा खींचने में लगे हैं। एक कुर्सी और उस पर सोलह अगर कूद जाएं तो उसका क्या हाल होगा? ये हाल हरियाणा का।
बहुत शुक्रिया चौटाला साहब आपका वक्त देने के लिए, बातचीत करने के लिए।
Thank you, thank you.
तो दिग्विजय चौटाला को आपने सुना, जिनका कहना है कि इनेलो छात्रों के हक की आवाज़ को बड़ी तेजी से उठा रही है, बुलंद आवाज़ को किया जा रहा है और सरकार को मजबूर किया जाएगा कि छात्र संघ चुनाव करवाए जाएं और साथ ही इनेलो भी 2019 में चुनाव जीतने वाली है।